नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Daily Rojgar की एक नई वीडियो पर, जहां पर नए नोटिफिकेशन के तहत नई भर्ती से जुड़ी जानकारी आप सभी को यहां पर मिलने वाली है। अगर आप भी बिजली विभाग में नौकरी पाना चाहते हैं तो आपके लिए नई भर्ती हाल ही में जारी हुई है, जिसकी अंतिम तिथि 20 नवंबर 2024 रखी गई है। यदि आप भी विभिन्न पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इस पूरी जानकारी को यहाँ पर देखा जा सकता है। तो कृपया कर आप सभी छात्र यहाँ पर जुड़े रहकर इस पूरी जानकारी को अवश्य देखें। जैसे कि आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं, जो कि Madhya Pradesh power generating company limited की तरफ से 17/10/2024 को जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन के तहत Madhya Pradesh power generating company limited में सहायक अभियंता उत्पादन के पद पर सीधी भर्ती हेतु विस्तृत नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। यदि आप भी पद विवरण देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए पद अनुसार खाली पदों का विवरण दिया गया है, जिसमें कुल पदों की संख्या 44 रहने वाली है। यहाँ पर आप श्रेणी आधारित पूरी जानकारी देख सकते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हुए इस वैकेंसी से जुड़ी पूरी जानकारी आपको प्रदान करने वाले हैं। तो आपको बता दें कि यह सीधी भर्ती रहने वाली है, जिसमें उम्मीदवारों के लिए नियमित रूप से काम मिलने वाला है। यहाँ पर आपके लिए चयन प्रक्रिया में कुछ इस प्रकार से आवेदन करना होगा। इसके बाद कंप्यूटर आधारित परीक्षा का आयोजन होगा और उम्मीदवारों के लिए 100 अंकों की परीक्षा होगी, जिसमें आपके लिए प्रत्येक प्रश्न पर एक अंक मिलने वाला है। यहाँ पर उच्च अंक हासिल करने वाले उम्मीदवारों को खाली पद पर नौकरी का मौका प्रदान किया जाएगा। इस प्रकार आपके लिए यह परमानेंट नियुक्ति प्राप्त होगी। यहाँ पर कंप्यूटर आधारित परीक्षा से जुड़ी पूरी जानकारी दी गई है, जो कि आप नोटिफिकेशन के मुताबिक पढ़ सकते हैं। यदि आवेदन शुल्क की बात की जाए तो यहाँ पर उम्मीदवार के लिए अनारक्षित वर्ग के लिए 1200 और मध्य प्रदेश के मूल निवासी जिसमें S C, S T, O B C, E W S के लिए 600 रुपये का आवेदन शुल्क लगने वाला है। अब आपके लिए यहाँ पर यह भी दिया गया है कि आपको आवेदन कैसे करना है। तो आपके लिए ऑनलाइन की website M P online dot G O V पर जाकर इस फॉर्म को भरना होगा, जहां पर आपके लिए मांगी गई पूरी जानकारी दिशा निर्देश अनुसार भरते हुए अपना आवेदन सबमिट करना होगा। यदि आवश्यक दस्तावेजों की बात की जाए तो यहाँ पर आपके लिए सभी दस्तावेज दिए गए हैं, जो कि आप आसानी से पढ़ सकते हैं। सभी दस्तावेज पढ़ लेने के पश्चात आपके लिए अब महत्वपूर्ण तिथियां देखना आवश्यक है, जिसके भीतर आपको अपना ऑनलाइन आवेदन सुनिश्चित करना होगा। तो ऑनलाइन पंजीयन एवं आवेदन प्रारंभ होने की तिथि 22/10/2024 सुबह 10:30 से रखी गई है, जिसकी ऑनलाइन पंजीयन अंतिम तिथि बीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस रात बारह बजे तक रहने वाली है। इस प्रकार उम्मीदवार जो कि योग्यता के आधार पर आवेदन करना चाहते हैं वह आसानी से इस नौकरी के तहत आवेदन को पूरा कर सकते हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन में पूरी विस्तृत जानकारी दी गई है। यदि आप भी इस वैकेंसी के तहत आवेदन हेतु इंतजार कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए योग्यता का विवरण एवं इससे जुड़ी पूरी जानकारी दी गई है। तो सबसे पहले तो आपको योग्यता जानना आवश्यक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उम्मीदवारों के लिए किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से इंजीनियरिंग में नियमित बीई, बीटेक अथवा A M I E E degree उत्तीर्ण होना चाहिए। इसी प्रकार से आपके लिए इन दोनों ही पदों के लिए भी यही योग्यता हासिल करनी होगी। इस प्रकार आप वैकेंसी के तहत आवेदन को पूरा कर सकते हैं। यहाँ पर कार्य अनुभव भी पदानुसार मांगा गया है, जो कि आप यहाँ पर नोटिफिकेशन के माध्यम से पढ़ सकते हैं। यदि आयु सीमा की बात की जाए तो यह इक्कीस से चालीस वर्ष के बीच रखी गई है एवं आयु में छूट की जानकारी आपको यहाँ पर श्रेणी आधारित अलग-अलग दी गई है, जो कि आप आसानी से पढ़ सकते हैं। इस प्रकार नोटिफिकेशन से जुड़ी समस्त जानकारियाँ प्रदान करते हुए अब हम आपके लिए और अधिक जानकारी नोटिफिकेशन के तहत प्रदान करने वाले हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी आवश्यक रहने वाली है। समस्त जानकारियाँ आप देख चुके हैं। अब आपके लिए यहाँ पर प्रशिक्षण अवधि भी दी गई है, जिसमें एक एक वर्ष की प्रशिक्षण अवधि आपके लिए हर पद के लिए रहने वाली है। यदि वेतनमान की बात की जाए तो लेवल ट्वेल्व की तहत आपके लिए छप्पन हज़ार सौ से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक वेतन इन पदों के लिए प्राप्त होने वाला है। अगर आप भी आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पर नोटिफिकेशन से जुड़ी संबंधित पूरी जानकारी प्रदान की जा चुकी है। इसके साथ ही यदि कोई जानकारी बाकी रह गई है तो आप इस नोटिफिकेशन को हमारे Telegram और व्हाट्सएप ग्रुप से डाउनलोड करते हुए समस्त विवरण चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर आपके लिए आवेदन का डिक्लेरेशन फॉर्म भी दिया गया है, जो कि आपको भरना आवश्यक रहेगा। इस प्रकार यहाँ पर नोटिफिकेशन का पूरा विवरण आपको मिला। ऐसी ही जानकारी यदि आप लगातार तलाश करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए ऐसी अपडेट सबसे पहले प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।